सिदार्टनर जिले की पुलिस और SSB टीम आज बड़ी सफलता हत लगी मोहना थाना छेतर के ककर हवा नेपाल बॉर्डर SSB और पुलिस की संयुक्त कारवाही में तीन किलो चरस के साथ एक तसकर को धर दबोचा आपको बताते चलेंगी पकड़ा गया तसकर मनोज कुमार तीन किलो चरस के साथ नेपाल से भारत आ रहा था तब ही पुलिस और SSB की टीम ने उसकी तलासी ली जिसके बाद उसके पास से तीन किलो चरस बरामद हुआ अंतरास्टिय बाजार में इस चरस की कीमत लगबग 36 लाग रुपे आ की जा रही है चरस की इस बरामदगी को पुलिस की एक बड़ी सपलता मानी जा रही है अभियूक्त मनोज कुमार के खिलाप आगे की कारवा ही चल रही है इसके पीछे और कौन-कौन लोग हो सकते हैं एक करियर ही था या में